हेलो नमस्कार दोस्तों, पूजा कंप्यूटर में आपका स्वागत है। मैं हरीश, आज के टॉपिक में आपको बताएंगे दोस्तों south Bihar power distribution company अगर हमारा बिल ज़्यादा आ रहा है या कोई प्रॉब्लम हुआ है, रीडिंग में हमारा प्रॉब्लम हुआ है या हमारा नाम गलती है या कुछ गलती है, तो वो आप सब ऑनलाइन विदाउट भाग दौड़ किए हुए आप कैसे कंप्लेन कर सकते हैं और अपना सॉल्यूशन पा सकते हैं। तो ये सब ऑनलाइन हो चुका है दोस्तों, आपको कहीं भागने की ज़रूरत है और आप, आप लोग ऑनलाइन कंप्लेन करके ये सब सुधरवा सकते हैं। बिजली बिल एक्स्ट्रा हो गया है, रीडिंग गलती हो डाल दिया है, जो भी जिस टाइप का भी कंप्लेन हो वो सब आप ऑनलाइन वो कर सकते हैं। जैसे आपका बिल नहीं रिसीव्ड हो रहा है, बिल, बिल आपको नहीं मिल रहा है, तो उसके लिए भी आप कंप्लेन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम चाहते हैं कि हमारा जो है, हम चाहते हैं कि मतलब हमारा कनेक्शन बंद हो जाए, हम मान सपोज that किसी दूसरे जगह आप जाना चाहते हैं, इस जगह पे नहीं रहना चाहते हैं, तो आप फाइनल बिल कैसे बनवा के वो लाइन कटवा सकते हैं, उसके लिए भी आप कंप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, फर्स्ट बिल हमारा जनरेट नहीं हुआ है, उसके लिए भी आप कंप्लेन कर सकते हैं कि हमारा बिल अभी तक जनरेट नहीं हुआ है। हाई कंजप्शन, हाई कंजप्शन मतलब हमारा बिल ज़्यादा आ गया है, उसके लिए भी आप ऑनलाइन कंप्लेन कर सकते हैं। फिर हम कर सकते हैं incorrect meter information on bill, मतलब हमारा जो मीटर लगा हुआ है घर पे वो कुछ और है और जो हमारा बिल जनरेट होता है, जो बिल मिलता है उस पे हमारा मीटर नंबर कुछ और शो करता है, इसके बारे में भी आप कंप्लेन कर सकते हैं। हमारा बिल पे जो है नाम गलत है, एड्रेस गलत है, उसके लिए भी आप ऑनलाइन कंप्लेन करके सुधरवा सकते हैं अपना नेम एंड एड्रेस बिल पे। आपका कनेक्शन रसीद में नाम सपोज डेट हरीश है और बिल पे कर दिया है, कुछ गलत कर दिया है, तो वो आप सुधरवा सकते हैं। एड्रेस आपका इन परिपत्ति गलत है तो वो भी आप सुधरवा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इनकरेक्ट टैरिफ, टैरिफ जैसे हमारा देखिए घर का होता है डी एस वन, हमने घर का कनेक्शन लिया और दुकान का कनेक्शन हमारा बिल पे आ रहा है तो उसको टैरिफ कहते हैं, उसको भी आप चेंज करवा सकते हैं। लोड, लोड क्या है दोस्तों, जैसे हमारा लोड एक किलो वाट है, नॉर्मल जो हमने घर परिसर में लेते हैं तो हमारा जो लोड होता है एक किलो वाट होता है। ठीक है दोस्तों, अगर सपोज that हमने वन किलो वाट का लोड लिए हैं और बिल हमारा टू किलो वाट या थ्री किलो वाट का आ रहा है तो उसके लिए भी आप कंप्लेन कर सकते हैं। देखिए फेस है, फेस हमारा जो नॉर्मल होता है घर दुकान के लिए, नॉर्मल छोटे छोटे जगहों के लिए, वो हमारा सिंगल फेस में चलता है दोस्तों। अगर हमने सिंगल फेस का कनेक्शन लिया है और थ्री फेस का या आ रहा है हमारे बिल, तो वो भी आप करेक्शन करवा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, पेमेंट क्रेडिट नोट मतलब हमने कोई पेमेंट किया है और वो हमारा बिल में एडजस्ट नहीं हुआ है पेमेंट, तो उसके लिए भी आप कंप्लेन कर सकते हैं। रॉन्ग चार्जेज रिलेटेड, हमारा कुछ जो बिल है वो गलत आ गया है, रॉन्ग चार्ज हो गया है रीडिंग वूडिंग, तो वो आप करेक्शन करवा सकते हैं इस पर। फिर हमारा रॉन्ग रीडिंग, मान सपोज डेट हम मान लेते हैं दोस्तों हमारा रीडिंग जो मीटर में है वो हमारा एक हज़ार पाँच है और जो हमने बिल पाया है, बिल हमें जो मिला है उसमें एक हज़ार पचास है या ज़्यादा ग्यारह सौ है, बारह सौ है, इस टाइप से हो गया है, तो वो आप रॉन्ग रीडिंग में कंप्लेन कर सकते हैं कि हमारा रॉन्ग रीडिंग किया गया है। तो इस तरह से आप कंप्लेन वो कर सकते हैं दोस्तों। तब चलिए शुरू से स्टार्ट करते हैं वीडियो की किस टाइप से आप वो कर सकते हैं। देखिए गूगल खोल लेंगे, गूगल डॉट कॉम। देखिए दोस्तों गूगल खोल लिया, उसके बाद हम यहाँ पे टाइप करेंगे S B P D C L. ठीक है दोस्तों, S B P D C L type किया। देखिए हमारा फर्स्ट लिंक आएगा South Bihar power distribution company limited, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे देखिए ऑनलाइन कंप्लेन यहाँ पे दिख रहा है आपको, यहाँ पे ऑनलाइन कंप्लेन रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपना कंज्यूमर नंबर टाइप कर दीजिएगा, अपना नाम टाइप कीजिएगा, मोबाइल नंबर टाइप कर दीजिएगा। उसके बाद अपना डिवीज़न टाइप कर लीजिएगा, कहाँ आपका डिवीज़न पड़ता है। डिवीज़न टाइप करने के बाद सब डिवीज़न टाइप कर लीजिएगा, उसके बाद सेक्शन टाइप कर लीजिएगा, उसके बाद एड्रेस अपना टाइप कर लीजिएगा, विलेज पोस्ट पीएस जो भी आपका हो वो। कंप्लेन कैटेगरी आप चूज कर लीजिएगा कि हमारा क्या है, बिलिंग रिलेटेड रहेगा तो बिलिंग रिलेटेड कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे हमारा रॉन्ग रीडिंग हो गया है या रॉन्ग चार्जेज हो गया है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। जो है आपका बिल नहीं अगर रिसीव हुआ है तो ये करेंगे। फाइनल बिल बनवाना है, लाइन कटवाना है तो ये करेंगे। फर्स्ट बिल नोट जनरेटेड, हमारा अगर फर्स्ट बिल नहीं मिला है तो वो करेंगे, एक ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हाई कंजप्शन, हमारा जो बिल है हाई कंजप्शन का आया है तो उसके लिए करेंगे। इनकरेक्ट मीटर इन्फॉर्मेशन और बिल, जो हमारा मीटर इन्फॉर्मेशन बिल पे दिया गया वो गलत है, इसके लिए कर सकते हैं। इनकरेक्ट नेम एंड एड्रेस, हमारा बिल पे नाम एंड एड्रेस गलत है तो ये ऑप्शन चूज करिएगा। इनकरेक्ट टैरिफ, हमारा टैरिफ चेंज हो गया है, लोड गलत है या फेस गलत है तो इसके लिए। पेमेंट अगर हमारा जो किए हैं वो क्रेडिट नहीं हुआ है तो इसके लिए। रॉन्ग चार्जेज, अगर हमारा रॉन्ग गलत बिल आया है तो उसके लिए। रॉन्ग रीडिंग, गलत अगर रीडिंग हुआ है तो इसके लिए। रॉन्ग रॉन्ग चार्जेज रिलेटेड जो आपका प्रॉब्लम हो वो यहाँ पे सिलेक्ट करिएगा। यहाँ पे कंप्लेंट डिटेल में पूरा लिखिएगा कि सर मेरा बिजली बिल बिजली बिल बहुत ज़्यादा आ गया है आ गया है, सो मेरा बिजली बिल सो मेरा बिजली बिल सुधार कर सुधार कर दिया जाए ताकि हम बिल भर सकें। यहाँ पे जो कैप्चा है वो टाइप द कोड्स ऑन, ये आप टाइप कर लीजिएगा। उसके बाद सिंपली सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है दोस्तों। सबमिट बटन पे क्लिक करिएगा, आपका वो कंप्लेन चला जाएगा।
ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका एक कंप्लेन नंबर मिलेगा, वो कंप्लेन नंबर आपका वो हो जाएगा आपका, और आपको टेन डेज के अंदर में आपका वो इशू सोल्व कर दिया जाएगा दोस्तों। तो इसने आपके पिछले वीडियो में हमने बताया था मीटर रिप्लेसमेंट के लिए ऑनलाइन कैसे करेंगे, तो उसका हमारा मीटर लगेगा और बिल जनरेट होगा। तो इस तरह से आप ये कर सकते हैं दोस्तों। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो लाइक सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। ठीक है दोस्तों, इसी तरह के टॉपिक हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत।